जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं प्रीति सिंह एक बार फिर स्वागत करती हूँ आप सभी का हम सब के चैनल ईपीएस पर। दोस्तों, आज करेंगे हम 46 नंबर की करंट अफेयर की क्लास शुरू। इससे पहले दोस्तों ऑलरेडी चैनल पे 45 लेक्चर की प्लेलिस्ट बन चुकी है, तो जो भी मेरे साथ नए स्टूडेंट जुड़ते हैं और उन्हें नहीं पता है कि मैम की कितनी क्लासेस हो चुकी हैं, तो दोस्तों 45 लेक्चर करंट अफेयर के कंप्लीट हो चुके हैं और 35 जीएस सेकंड जो कि मैं स्टेट लेवल पीसीएस के लिए आपको कवर करा रही हूँ। बाकी जो भी ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की मेरे स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो एसएससी जीडी की कर रहे हो, एसएससी सीएचएसएल, सीजीएल, सीपीओ या यूपी पुलिस या अपनी दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हो, तो दोस्तों वो क्लासेस सभी को मदद करेगी। तो 35 जीएस के लेक्चर और 45 अपने करंट अफेयर के लेक्चर हो चुके हैं कंप्लीट, उनकी प्लेलिस्ट बना दी है। तो आप मेरे ही चैनल, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को चैनल का नाम नहीं पता है, तो दोस्तों चैनल को सर्च करना है E P S by Preeti Singh, तो आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। आपको वहाँ पर प्लेलिस्ट में जाना है, प्लेलिस्ट मिल जाएगी दोनों क्लासेस की, तो आपको सारी क्लासेस देखनी है और कक्षा का भरपूर लाभ उठाना है। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की अपनी 46 नंबर की करंट अफेयर की क्लास। तो दोस्तों पहले ही क्वेश्चन लिया है मैंने, हाल ही में पीएम मोदी ने कहाँ को कहाँ 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे? दोस्तों क्वेश्चन का तात्पर्य यही है कि हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी जो अपना सन 2023 में बा 12 जनवरी आने वाली है, 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे। तो ये उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी जी कहाँ पर करेंगे? तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है, अगर आ जाए पहले तो आपको यही पता होना चाहिए, डायरेक्ट ऐसे भी स्टेट लेवल पीसीएस में या ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं एसएससी, सीजीएल, सीएचएसएल की या एसएससी जीडी की, तो दोस्तों ये क्वेश्चन वहाँ पर भी डायरेक्ट देखने को मिलता है। कैसे क्वेश्चन आता है दोस्तों, राष्ट्रीय युवा राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? ऐसे दे देंगे ऑप्शन में, 11 जनवरी को मनाया जाता है, 12 जनवरी को मनाया जाता है, 10 दिसंबर को मनाया जाता है। ऐसे आपको चार डेट देंगे। आपको क्या ध्यान में रखना है? आपको ध्यान में रखना है जो राष्ट्रीय राष्ट्रीय अगर युवा दिवस आ जाए तो आपको लगाना है 12 जनवरी। 12 जनवरी को दोस्तों क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब इसका दोस्तों उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी कहाँ पर करेंगे? जो राष्ट्रीय युवा सम्मेलन है इसका उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी कहाँ पर करेंगे? तो दोस्तों ये आपको ध्यान में रखना है। तीन चार ऑप्शन में देंगे, जैसे उत्तर प्रदेश दे देंगे, गुजरात दे देंगे, राजस्थान दे देंगे, कर्नाटक दे देंगे। तो दोस्तों आपको लगाना है जो 12 जनवरी को राष्ट्रीय राष्ट्रीय युवा सम्मेलन होने वाला है, इसका उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी करेंगे, पहली बात ये। और सेकंड तो आप सभी को बता दी, राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? 12 जनवरी को मनाया जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से भी पूछ लेते हैं।
और थर्ड क्या ध्यान में रखना है, पीएम नरेंद्र मोदी कहाँ पर उद्घाटन करेंगे? तो दोस्तों ये करेंगे कर्नाटक में। कर्नाटक में कहाँ पर करेंगे? कर्नाटक आपको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों कर्नाटक के बारे में और फैक्चुअल जानकारी जान लेते हैं, क्योंकि आप सभी को प्रीति मैम के पढ़ाने का तरीका अच्छे से पता है कि मैम अगर ऐसे कोई भी स्टैटिक भी चीज़ें आती है, जैसे अब हम कर्नाटक करेंगे तो इसकी राजधानी क्या है, यहाँ के सीएम कौन है, यहाँ के अपने गवर्नर कौन है, तो दोस्तों इन सब के बारे में भी मैं आपको जानकारी दूंगी, क्योंकि किसी ना किसी स्टेट लेवल पीसीएस में गवर्नर से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, सीएम से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। और जो अपने 28 स्टेट है ये भी आपको पता होना चाहिए कि कितने स्टेट हैं। ये मैंने पिछली करंट अफेयर की क्लास में भी बताया, आज फिर बताती हूँ दोस्तों। अगर आ जाए, जैसे एसएससी जीडी वगैरह में पूछ लेते हैं क्वेश्चन कि भाई कितने हम भारत के कितने राज्य और कितने केंद्र शासित प्रदेश है, तो आपको क्या लगाना है, अभी वर्तमान में भारत में 28 राज्य हैं और 8 हैं केंद्र शासित प्रदेश। कितने? 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश, ये आपको ध्यान में रखना है। सेकंड दोस्तों, आप सभी को अपने जो 28 स्टेट हैं और 8 यूटी है दोस्तों, आप सभी को इनकी एक तो लोकेशन पता होनी चाहिए कि भाई राजस्थान कहाँ पर है, एमपी कहाँ पर है, अपना उत्तर प्रदेश कहाँ है, अपना कर्नाटक कहाँ है, तमिलनाडु कहाँ है। इनके साथ साथ दोस्तों लोकेशन के साथ साथ आपको इनके जो कैपिटल होती है ये भी टिप्स पे होनी चाहिए कि भाई एमपी की राजधानी क्या है, उत्तर प्रदेश की क्या है, राज, राजस्थान की अपने की क्या है और अपना कर्नाटक की क्या है, ये सब कैपिटल भी आपको ध्यान में होनी चाहिए। ध्यान में क्या एकदम याद कर लेनी चाहिए, आपको पता ही होना चाहिए। और सेकंड यहाँ के सीएम और यहाँ के गवर्नर, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों। आज लिया है, अब मैं एक एक वैसे आपको कवर करवाती हुई चल रही हूँ। जैसे अगर उत्तर प्रदेश का कोई करंट का क्वेश्चन आता है, जैसे पिछले में हमने किया था एक जिला एक उत्पाद योजना किस राज्य ने शुरू की, तो मैंने आपको बताया था उत्तर प्रदेश ने शुरू की है। तो जब मैंने जैसे मैं जब भी उत्तर प्रदेश की बात होती है या राजस्थान की बात होती है तो दोस्तों मैं आपको उसके मैप के थ्रू बता भी देती हूँ कि भाई ये कहाँ पर लोकेटेड है भारत में, और उससे रिलेटेड जितनी भी फैक्चुअल जानकारी होती है कि भाई यहाँ की राजधानी क्या है, सीएम कौन है, गवर्नर कौन है, साथ साथ देते हुए चलती हूँ। तो आज हम बात करेंगे दोस्तों कर्नाटक की। किसकी? कर्नाटक की। तो दोस्तों कर्नाटक की अगर हम राजधानी की बात करें तो दोस्तों कर्नाटक की राजधानी है बंगलुरु। क्या दोस्तों? बंगलुरु, ये आपको ध्यान में रखना है। और दोस्तों अगर यहाँ के सीएम की बात करें तो दोस्तों सीएम है बस बसवराज बोम्मई। क्या दोस्तों? बसवराज बोम्मई, ये आपको ध्यान में रखना है। बसवराज बोम्मई, ये आपको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों यहाँ के गवर्नर की बात करते हैं कि भाई जो कर्नाटक है यहाँ के गवर्नर कौन है, तो दोस्तों यहाँ के गवर्नर है थावर थावर चंद्र गहलोत। क्या दोस्तों? थावर चंद्र गहलोत। अब दोस्तों बंगलुरु बंगलुरु के बारे में एक दो और जो करंट अफेयर में मैंने पिछली बार भी कवर कराया था, लेकिन आज फिर से कराऊंगी तो आपकी रिवीजन हो जाएगी, तो आप ध्यान से सुनिएगा। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत अगर एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई, अगर ऐसे आ जाए दक्षिण भारत की, दक्षिण भारत की क्या, दक्षिण भारत की दक्षिण भारत की ये क्या है दोस्तों? ये है अपना दक्षिण भारत। ये क्या है दोस्तों? ये है अपना दक्षिण भारत। अगर आ जाए कि भाई दक्षिण भारत की पहली पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी कहाँ से दिखाई? क्या है दोस्तों क्वेश्चन की दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी कहाँ से दिखाई? और ऑप्शन में हो बंगलुरु बंगलुरु से दिखाई, तमिलनाडु से दिखाई, आंध्र प्रदेश से दिखाई, क्योंकि ये दक्षिण के स्टेट है ना अपने, ऐसे आपको चार ऑप्शन में दिए हो। तो आपको क्या लगाना है दोस्तों? आपको लगाना है कि भाई बंगलुरु से दिखाई। दक्षिण भारत की जो पहली, एक तो आपको यही ध्यान में रखना है, जो दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस है, इसको हरी झंडी कहाँ से दिखाई? ऐसे आ जाए कहाँ से दिखाई, तो आपको लगाना है बंगलुरु। ये तो पहला हो गया बंगलुरु से क्वेश्चन। दूसरा क्या है दोस्तों? पीएम नरेंद्र मोदी ने यहाँ पर कैंपेगौड़ा की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है। बंगलुरु में ही पीएम नरेंद्र मोदी जी ने कैंपेगौड़ा कैंपेगौड़ा की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है। दोस्तों ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, थ्री स्टार लगा लें, ये आपको ए हंड्रेड परसेंट किसी ना किसी स्टेट लेवल पीसीएस या आप जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं वहाँ पर ज़रूर देखने को मिलेगा। क्या है क्वेश्चन? ऐसे आएगा कि पीएम पीएम नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर कहाँ पर 108 फीट की कैंपेगौड़ा की मूर्ति का अनावरण किया है। ऐसे दे देंगे आपको, क्या दे देंगे? बंगलुरु बंगलुरु दे देंगे, तमिलनाडु दे देंगे, आंध्र प्रदेश दे देंगे, ऐसे तीन चार ऑप्शन में देंगे। तो आपको क्या लगाना है? बंगलुरु में किया है इसका उद्घाटन, ये आपको या अनावरण, अनावरण आ जाए तो आपको लगाना है कि भाई बंगलुरु में किया है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि है, हाल ही में इसरो, हाल ही में इसरो ने आगामी चंद्रयान चंद्रयान मिशन थर्ड में किस देश के उपकरण को ले जान ले जाएगा? हाल ही में इसरो आगामी चंद्रयान थर्ड मिशन, क्या है दोस्तों क्वेश्चन? ये साइंस टेक का क्वेश्चन है। हाल ही में इसरो आगामी चंद्रयान थर्ड मिशन में किस देश के, किस कंट्री के, किस कंट्री, किस देश के, किस देश के उपकरण, उपकरण को ले जाएगा? तो ऐसे देंगे आपको ऑप्शन में यूएसए के, अपना फ्रांस के, जापान के, तो आपको लगाना है कि यूएसए के उपकरण को इसरो आगामी जो मिशन है चंद्रयान थर्ड में इसके उपकरण को ले जाएगा, यू यूएसए देश के उपकरण को ले जाएगा। ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि है, हाल ही में हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों ये मनाया गया है तेईस दिसंबर को। कब मनाया गया है दोस्तों? ये मनाया गया है तेईस दिसंबर को, ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि है, हाल ही में हाल ही में यूट्यूब ने हाल ही में यूट्यूब ने किस देश की जीडीपी में किस देश की जीडीपी में <clears throat> दस हजार करोड़ रुपए का योगदान किया है? तो दोस्तों आपको आएगा ऐसे ऑप्शन में भारत की, फ्रांस की और अपना ऐसे करके तीन चार ऑप्शन में कंट्री के नाम होंगे। तो आपको ध्यान में रखना है, हाल ही में जो यूट्यूब है, यूट्यूब ने किस देश की जीडीपी में कितने जीडीपी में दस हजार करोड़, दस हजार करोड़, ये आपको ध्यान में रखना है संख्या, दस हजार करोड़ रुपए का योगदान किया है। तो दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा इतना इजी नहीं है। तो यूट्यूब ने जीडीपी में, वो भी जीडीपी में कितने दस हजार करोड़ की, तो देखो भारत की जीडीपी में कितना बड़ा एक ये योगदान ही साबित हुआ है। तो यूट्यूब ने भारत की जीडीपी में कितना योगदान किया है, एक तो आपको ध्यान में रखना है दस हजार करोड़ रुपए, कितना दस हजार करोड़ रुपए का योगदान दिया है। तो जीडीपी बढ़ गई है। तो जीडीपी में क्वेश्चन ऐसे आएगा, हाल ही में you, YouTube ने किस देश के जीडीपी में दस हजार करोड़ रुपए का योगदान दिया। अगर दस हजार करोड़ आ जाए या यूट्यूब आ जाए तो किस देश को की जीडीपी में दस हजार करोड़ रुपए, दस हजार करोड़ रुपए का योगदान किया है। तो दोस्तों ये किया है अपने भारत की जीडीपी अपने भारत की जीडीपी में, भारत की जीडीपी में यूट्यूब ने दस हजार करोड़ रुपए का योगदान किया है, ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है हाल ही में सन 2023 में फुटबॉल क्लब विश्व कप की मेजबानी कौन करेगा? तो दोस्तों ये करेगा मोरक्को। कौन करेगा दोस्तों? ये करेगा मोरक्को, ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है हाल ही में आईएमएफ ने, हाल ही में आईएमएफ ने वित्त वर्ष सन 2023 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितने परसेंट रहने का अनुमान लगाया है? हाल ही में जो आईएमएफ है, आईएम, आईएमएफ की फुल फॉर्म क्या होती है दोस्तों? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। क्या है? International monetary fund. हाल ही में आईएमएफ ने वर्ष सन 2023, वित्त वर्ष जो सन 2023 आने वाला है, में भारत की जो जीडीपी, जीडीपी ग्रोथ है, ग्रोथ रेट कितने परसेंट, कितने परसेंट रहने का अनुमान लगाया है? तो दोस्तों यह रहने का अनुमान लगाया है 6.8 परसेंट, सिक्स पॉइंट एट परसेंट। आपको चार ऑप्शन में देंगे, 7.8 परसेंट, 5.5 परसेंट, सिक्स पॉइंट एट परसेंट। तो आपको क्या लगाना है, अगर आईएमएफ का अनुमान आ जाए तो आपको लगाना है 6.8%, ये आपको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं आईएमएफ के बारे में और फैक्चुअल जानकारी की। ये तो हुआ करंट का क्वेश्चन कि भाई इन्होंने कितने का अनुमान लगाया। अब दोस्तों इसकी फुल फॉर्म बता दी मैंने, अगर फुल फॉर्म से आए तो आपको लगाना है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। दोस्तों जैसे एसएससी वगैरह के एग्जाम्स होते हैं, सीएचएसएल के या एसएससी के लगा लो, एमटीएस के एग्जाम होते हैं, दिल्ली पुलिस के एग्जाम होते हैं, यूपी पुलिस के, तो कई बार फुल फॉर्म से भी क्वेश्चन आ जाते हैं। जैसे आईएमएफ की होगी, वर्ल्ड बैंक, डब्ल्यूबी की तो पता है वर्ल्ड बैंक की होगी, और अपना सार्क की हो गई, आसियान की हो गई। तो दोस्तों ये कुछ ऐसी फुल फॉर्म होती है, वहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं। तो हम आईएमएफ की भी जान लेते हैं, वैसे भी पता ही होना चाहिए हमें। तो आईएमएफ की अगर फुल, अगर फुल फॉर्म आ जाए तो आपको लगाना है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। क्या? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। ये तो बात हुई दोस्तों आईएमएफ की फुल फॉर्म की। अब इसकी स्थापना कब हुई, इसका मुख्यालय कहाँ पर है, इसके अभी एमडी कौन है वर्तमान में, इन सब के बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों आप सभी को पता है मेरे पढ़ाने का तरीका ऐसा ही है, जहाँ पर फैक्चुअल चीज़ें होती हैं, मतलब करंट का तो ऐसा ही है ना, जहाँ पर आपको एक बार चीज़ें पढ़ के याद हो रही है तो हम वहाँ पर स्पीड में चल लेते हैं। लेकिन जहाँ पर जैसे कोई स्टेट है, इसके स्टेट के बारे में और स्टैटिक जानकारी दे, देनी होती है तो मैं वहाँ पर टाइम लेके आपको समझा देती हूँ। लेकिन जहाँ पर स्पीड में चलने की ज़रूरत होती है दोस्तों, वहाँ पर अपन स्पीड में ही कवर करेंगे। अब जैसे इंटर आईएमएफ है तो इसके बारे में और जानकारी है, भाई फैक्चुअल भी तो है, ये तो करंट की होगी, भाई कितना अनुमान लगाया। अब मैं इसके बारे में इसका फुल फॉर्म बता दी आपको, इसकी स्थापना कब हुई, इसका मुख्यालय कहाँ पर है और इसके वर्तमान में जो एमडी है वो कौन है, उसके बारे में आपको बताऊंगी। यहाँ से भी दोस्तों क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, क्योंकि स्थापना से तो आप सभी को पता है, चाहे वो डब्ल्यू बी की हो मतलब वर्ल्ड बैंक की हो, आईएमएफ की हो या सार्क की हो, एशिया आसियान की हो और अपना ये एससीओ की हो, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो स्थापना तो आपको ध्यान में होनी चाहिए। अब दोस्तों अगर आ जाए कि आईएमएफ की स्थापना कब की गई थी, आ जाए 1949 में, 1950 में, 1945 में, 1944 में, तो दोस्तों आपको लगाना है कि आईएमएफ की स्थापना हुई थी 1945 में। कब हुई थी दोस्तों? 1945 में हुई थी, ये आपको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों अगर बात करें आईएमएफ के मुख्यालय की, आईएमएफ के हेडक्वार्टर की, अंग्रेजी में क्या हेडक्वार्टर बोलते हैं, हिंदी में मुख्यालय। अगर करें हम आईएमएफ के मुख्यालय की बात तो दोस्तों ये है वॉशिंगटन डीसी में। कहाँ पर? वॉशिंगटन डीसी में, ये आपको ध्यान में रखना है। आईएमएफ के दोस्तों ये जो स्थापना होती है ना, जैसे चाहे वो वर्ल्ड बैंक हो, आईएमएफ हो, और ये अपना आ, ये होता है <clears throat> सार्क हो गया, ये दोस्तों इनके स्थापना के साथ साथ आपको ना इनका जो मुख्यालय होता है ना हेडक्वार्टर, उनको भी याद साथ साथ करते हुए चलना है। एक बार में याद नहीं होती ये चीज़ें। अब जैसे अब हम आईएमएफ कर रहे हैं तो आईएमएफ के बारे में याद कर लेते हैं, फिर हम सार्क ले लेंगे एक दिन, आसियान ले लेंगे, वर्ल्ड बैंक के बारे में जब मैं आपको आगे की करंट अफेयर की क्लास में कुछ मुझे करंट से रिलेट करके मिलेगा तो मैं वहाँ पर आपको साथ साथ कवर करवाते हुए चलूँगी। आपको ये दोस्तों साथ साथ याद करते हुए चलना है, यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं एग्जाम में। तो यहाँ मुख्यालय मैंने बता दिया वॉशिंगटन डीसी क्या है। अगर आईएमएफ के मुख्यालय की बात करें दोस्तों तो यह है वॉशिंगटन डीसी, ये आपको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों अगर इसके एमडी की बात करें कि जो आईएमएफ है इसके एमडी कौन है, तो आपको एमडी भी ध्यान में रखना है। एमडी है दोस्तों क्रिस्टीना जॉर्जीवा। क्या है, कौन है इसके एमडी? क्रिस्टीना जॉर्जीवा, ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है हाल ही में कहाँ चिल्लई कला, क्या है दोस्तों, हाल ही में कहाँ चिल्लई कला की शुरुआत हुई? तो दोस्तों चिल्लई कला की शुरुआत, चिल्लई कला की शुरुआत हुई है, चिल्लई कला की शुरुआत हुई है कश्मीर में। कश्मीर में दोस्तों ठंडी इतनी हो रही है ना दिल्ली में, मेरे हाथ एकदम सुन हो रखे हैं। आप सभी को पता है अभी रिंग लाइट का अरेंजमेंट नहीं है, तो जो हमारा फोर्थ फ्लोर पे घर है एकदम गेट खोल के और खिड़की वगैरह खोल के शूट करना पड़ता है। और इतनी ठंडी हवा आ रही है लिटरली, मतलब एकदम फेस ठंडा पड़ा है और जो हाथ है ना मेरा मारकर भी गिर गया, हाथ से बहुत चिल्ड हो रखे हैं। एक तो मैं सात बजे उठ गई थी, क्लास लिखी, फिर जब शूट करती हूँ तो गेट खोलना पड़ता है, तो जब शूट करती हूँ ना तब ज़्यादा दिक्कत होती है, एकदम हाथ पैर एकदम सुन पड़ रखे हैं, मार कर भी गिर गया। एक मिनट रुकना बस, ये ठंडी बहुत है, हाथ एकदम बर्फ से जम गए मेरे तो। क्या है दोस्तों क्वेश्चन, हाल ही में कहाँ चिल्लई, आपको ध्यान रखना है दोस्तों, अगर आ जाए कि हाल ही में कहाँ चिल्लई कला, क्या फोकस करना है, चिल्लई कला आ जाए और ऐसे दे दे कि भाई कश्मीर में, लद्दाख में शुरू की गई, शुरुआत हुई चिल्लई कला की, कश्मीर में हुई, लद्दाख में हुई, हिमाचल प्रदेश में हुई, ऐसे आपको चार, या उत्तराखंड में हुई, चार ऑप्शन में देंगे आपको। तो आपको क्या लगाना है, जहाँ भी चिल्लई कला की शुरुआत दिख जाए तो आपको तो लगाना है कश्मीर, क्या लगाना है कश्मीर, ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है हाल ही में सुशासन, हाल ही में सुशासन अंग्रेजी में क्या, गुड गवर्नेंस, क्या अंग्रेजी में सुशासन को क्या बोलते हैं दोस्तों, गुड गवर्नेंस बोलते हैं, गुड गवर्नेंस। तो ये आपको ध्यान में रखना है। हाल ही में सुशासन दिवस कब मनाया गया है, तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है 25 दिसंबर को। 25 दिसंबर को क्या मनाया गया है, सुशासन दिवस मनाया गया है, ये आपको ध्यान में रखना है। यहाँ से भी दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल जाता है, तो ये आपको याद कर लेना है। सुशासन दिवस कब मनाया जाता है, तो आपको ध्यान में रखना है। ऐसे देंगे ऑप्शन में 22 दिसंबर को, 24 दिसंबर को, 26 दिसंबर को, 25 दिसंबर को। तो आपको क्या ध्यान में रखना है कि भाई good governance, good governance day कब मनाया जाता है, 25 दिसंबर को। सुशासन दिवस, सुशासन दिवस कब मनाया जाता है, तो आपको लगाना है 25 दिसंबर को मनाया जाता है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है हाल ही में लोसार, हाल में, हाल ही में लोसार महोत्सव कब कहाँ मनाया गया? क्या है दोस्तों, हाल ही में जो लोसार, लोसार महोत्सव है ये कहाँ मनाया गया? जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश या फिर आ, अपना उत्तराखंड, ऐसे करके ऑप्शन में आएगा। आपको दोस्तों ध्यान में रखना है कि जो लोसार महोत्सव है ये कहाँ मनाया गया, ये मनाया गया दोस्तों लद्दाख में। कहाँ पर? लद्दाख में। अब आप इसको तो आसानी से याद कर सकते हैं, ला, ला से ही लोसार महोत्सव स्टार्ट हो रहा है और ला से ही होता है अपना लद्दाख स्टार्ट, तो ये आपको ध्यान में रखना है। लोसार आ जाए ना, ऐसे आएगा जैसे लोसार आ गया भाई, लोसार, लोसार और ला से क्या स्टार्ट होता है? लद्दाख। तो अब आपको हमेशा याद रहेगा कि भाई अगर आ जाए कि भाई लोसार महोत्सव कहाँ मनाया जाता है तो आपको लगाना है लद्दाख में। दोस्तों ये तो जैसे ट्रिक होता है ना, मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि जहाँ पर ट्रिक की ज़रूरत होती है ना, वहाँ अपन ट्रिक से भी याद कर लेते हैं। जैसे अपने ने पिछली करंट अफेयर की क्लास में पूर्वोत्तर के राज्य किए थे कि भाई इनको याद कैसे रखें कि भाई सेवन सिस्टर कौन से पूर्वोत्तर राज्य को कहा जाता है या पूर्व जो सेवन सिस्टर में कौन सा स्टेट शामिल नहीं है। तो दोस्तों मैंने आपको ट्रिक से कराया था कि भाई ऐसे याद कर लेना, double A double A double A triple M triple M N T. तो दोस्तों इसमें एस नहीं है तो मतलब सिक्किम सिक्किम सेवन सिस्टर में काउंट नहीं होता है, तो आप ऐसे याद कर सकते हैं। अब देखो ये भी हमने लोसार महोत्सव ऐसे याद कर लिया कि भाई ला से ही लोसार महोत्सव स्टार्ट हो रहा है और ला से ही क्या स्टार्ट होता है अपना लद्दाख। तो अब आपको हमेशा ये याद रहेगा जब भी लोसार अगर किसी भी एग्जाम में स्टेट लेवल पीसीएस में, चाहे आप कोई सा भी स्टेट का पीसीएस दे रहे हैं, MPPCS दे रहे हैं या BPSC का एग्जाम दे रहे हैं या अपना UPPCS का एग्जाम दे रहे हैं, तो दोस्तों अगर लोसार, क्योंकि आप सभी को पता है मैं हमेशा बताती हूँ महोत्सव से क्वेश्चन आते हैं, जैसे चापचार महोत्सव हो गया और अपना ये <clears throat> Losar हो गया, और भी दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण अपने महोत्सव है, वो किसी दिन मैं आपको एक कक्षा में मैंने आपसे वादा कर रखा है। अब ये जैसे सन 2022 अपना ख़त्म होने वाला है, कुछ ही दिन बचे हैं, तो मैं आपको क्या करूँगी, जैसे ये एंड हो जाएगा ना तो जितने भी महत्वपूर्ण अपने ये महोत्सव है यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है, जैसे लोसार हो गया, चापचार हो गया, और भी काफ़ी है, तो उनको मैं सिलेक्ट करके जहाँ से भी, जैसे मैं पी वाई क्यू सॉल्व करती हूँ तो मुझे आइडिया है कि भाई कहाँ कहाँ से पूछे गए हैं, तो पंद्रह से बीस महत्वपूर्ण ये अपने महोत्सव होते हैं, ये कर लेंगे। एक कक्षा में दोस्तों जो सूचकांक होते हैं वहाँ से भी क्वेश्चन बनता है, वो कर लेंगे। एक कक्षा में मुझे आपको कराना है जो महत्वपूर्ण सैन्य अभ्यास है वो कवर करेंगे, और आ, कई तो जैसे नाम परिवर्तित होते हैं तो एक क्लास में वो कर लेंगे। जहाँ से मुझे पता है कि भाई यहाँ से hundred hundred percent state level PCS में क्वेश्चन बनते ही बनते हैं करंट में, वो तो मैं आपके एकदम अच्छे से कवर करा दूंगी। बाकी आपको तो डेली रोज़ मैं दोस्तों आधे से पौन घंटा की क्लास ले ही रही हूँ, तो वो भी साथ साथ आपको देखते हुए चलना है। अगर आप रोज़ मेरी आधे से पौन घंटे की क्लास देखते हैं तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट गारंटी है, इससे बाहर आपको स्टेट लेवल पीसीएस या आप जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि मेरे साथ बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं स्टेट लेवल पीसीएस के भी और अपने एसएससी जीडी के, एसएससी सीएचएसएल जो कर रहे हैं बच्चे, सीपीओ के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो दोस्तों वो ये जो मैं करंट अफेयर और जीएस सेकंड करा रही हूँ आप सभी को भी पूरी पूरी मदद करेंगे। तो आप सभी को ये कक्षाएं अच्छे से देखनी है।
जैसे दोस्तों मैंने आपको समझा दिया लोसार महोत्सव कहाँ मनाया गया, तो आपको ध्यान में रखना है लद्दाख में मनाया गया। दोस्तों एक दो जानकारी और है करंट की लद्दाख के बारे में, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। लद्दाख की ही दोस्तों रक्त से कार्बो खुबानी को जीआई टैग मिला। और हाँ, एक कक्षा में मुझे आपको जीआई टैग कराना है। पिछली कक्षा में भी मैंने आठ से दस आपको जीआई टैग अच्छे से कवर कराया है जो काफ़ी चर्चा में थे, तो वो भी याद कर लेना है पिछली करंट अफेयर के क्लास से। एक क्लास जीआई टैग की फिर ले लेंगे। अगर आ जाए दोस्तों रक्त से कार्पे खुबानी को जीआई टैग मिला, ये कहाँ का है, तो आपको लगाना है लद्दाख का। देन दोस्तों अगर आ जाए सुभाष अभियान, सुभाष अभियान किसने शुरू किया, तो दोस्तों ये भी शुरू किया है लद्दाख ने। मूव करते हैं दोस्तों आज के लास्ट करंट अफेयर के क्वेश्चन पे, जो कि है हाल ही में किस देश ने नया ट्रांसजेंडर कानून पारित किया। क्या है दोस्तों क्वेश्चन, हाल ही में कौन सा ऐसा देश है जिसने नया ट्रांसजेंडर, नया ट्रांसजेंडर कानून पारित किया है, तो दोस्तों ये पारित किया है स्पेन ने। किसने पारित किया है दोस्तों, ये पारित किया है स्पेन ने, ये आपको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों स्पेन के बारे में जैसे कि मैं कोई भी कंट्री लेती हूँ या फिर कोई भी स्टेट लेती हूँ तो उसके बारे में आपको साथ साथ फैक्चुअल जानकारी भी देते हुए चलती हूँ, क्योंकि वहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। कैपिटल से तो दोस्तों आप सभी को पता है, जैसे UPPCS हो गया और स्टेट लेवल के पीसीएस हो गए दोस्तों, वहाँ पर राजधानी से भी क्वेश्चन बनते हैं। एक तरफ आपको देश दे देते हैं, एक तरफ राजधानी दे देते हैं, तो उसमें फिर मिलान करना होता है कि किस देश की राजधानी क्या है। तो जैसे भी जो भी हम कंट्री की बात कर रहे हैं, जो भी चर्चा में रहती है करंट में, तो उसके बारे में उसकी राजधानी, वहाँ की मुद्रा, क्योंकि करेंसी करेंसी जो होती है ना दोस्तों, अंग्रेजी में मुद्रा को करेंसी कहते हैं, तो करेंसी से भी क्वेश्चन पूछते हैं। और यहाँ के जैसे पीएम हो गए, राष्ट्रपति से भी पूछ लेते हैं। तो आज दोस्तों बात करेंगे स्पेन की, क्योंकि करंट में करंट का क्वेश्चन है ना ये कि किस देश ने नया ट्रांसजेंडर कानून पारित किया, तो ये अगर आ जाए हाल ही में या किस देश ने नया ट्रांसजेंडर कानून पारित किया, तो आपको लगाना है स्पेन। अगर दोस्तों स्पेन की राजधानी पूछ ले तो दोस्तों स्पेन की राजधानी है मैड्रिड। क्या है दोस्तों, मैड्रिड। अगर दोस्तों यहाँ की मुद्रा की बात करें तो स्पेन की मुद्रा है यूरो। क्या है दोस्तों, यूरो। ये आपको ध्यान में रखना है। दोस्तों यहाँ के अगर पीएम पूछ लिए जाएं तो दोस्तों यहाँ के पीएम हैं पेड्रो संजेज, पेड्रो संजेज यहाँ के पीएम है। तो दोस्तों ये थी आज की अपनी करंट अफेयर की क्लास। आज दोस्तों अपने 46 लेक्चर कंप्लीट हो चुके हैं, इसे भी मैं प्लेलिस्ट में डाल दूंगी। आपको दोस्तों क्या करना है, आपको <clears throat> वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, और अगर बेल आइकन नहीं दबाया है तो बेल आइकन जो फ़ोन की घंटी होती है ना, अगर जैसे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया तो ऊपर आता है ऑल नोटिफिकेशन, ऑल पे जाके आपको क्लिक कर देना है। तो मतलब बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों उससे फ़ायदा क्या होता है, क्योंकि मेरे काफ़ी स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे कि मैम आपकी वीडियो नहीं मिलती है या लेट आती है हमारे पास, तो दोस्तों रीज़न यही है कि आपने जो बेल आइकन होता है ना, ऑल बेल आइकन, वो नहीं दबा रखा। तो आपको क्या करना है, आपको ऑल बेल आइकन दबा लेना है। उससे क्या होगा दोस्तों, जब भी मैं अपनी वीडियो शूट करके डालती हूँ तो सबसे पहले वो आपके पास पहुँचेगी। और मैं यही चाहती हूँ दोस्तों, जितने भी मेरे स्टूडेंट मेरे साथ जुड़े हुए हैं, सबसे पहले मेरी एजुकेशन की वीडियो मेरे स्टूडेंट के पास ही पहुँचे, ताकि वो इन वीडियो का अच्छे से लाभ उठा पाएँ और जो वो अपनी तैयारी कर रहे हैं वो अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखें और इतना इतनी मेहनत करें दोस्तों, ताकि वो जल्द से जल्द अपनी सक्सेस को अचीव कर ले। तो दोस्तों आपको क्या करना है, जब भी मेरी वीडियो आपको मिलती है करंट अफेयर की, वैसे तो मेरा टाइमिंग आप सभी को पता है दस से ग्यारह या कभी-कभी हो जाता है साढ़े ग्यारह बारह बजे तक मेरी करंट अफेयर की वीडियो आपको मिली जाती होगी। आपको क्या करना है दोस्तों, आपको घर का एकदम शांत एकांत कोना पकड़ लेना है। अभी ठंडी है तो अपना बेड पे रजाई में बैठो और कान में लगा लो लीड, या तो आ, अगर आपको सुन के याद हो जाता है दोस्तों, वैसे काफ़ी बच्चों का फीडबैक है कि मैम आप इतने अच्छे से समझाते हैं, हमें एक बार में ही आपकी वीडियो को देख के चीज़ें याद हो रही है। तो दोस्तों बहुत ही अच्छी बात है, ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि अगर आपको मेरे पढ़ाने का तरीका इतना अच्छा लग रहा है कि आपको एक ही बार पढ़ के चीज़ें याद हो रही है, तो दोस्तों ये इससे खुशी की बात तो कुछ नहीं है। अगर आपको वीडियो को देख के एक बार में चीज़ें याद हो रही है तो आप वैसे याद कर लें, और अगर जो चीज़ें आपको याद नहीं होती हैं, मैं हमेशा बोलती हूँ उसको दोस्तों आपको पेन पेपर उठाएँ और अपने साथ साथ नोट्स बनाते हुए चले। संडे में जैसे कि कोई क्लास नहीं लेती हूँ तो संडे को आपको जो चीज़ें याद नहीं हैं उनकी रिवीजन करनी है। और जैसे जैसे मेरी क्लासेस होती जा रही है, फोर्टी सिक्स नंबर की क्लास है आज ये, तो आपको क्या करना है संडे को अपना स्पीड में, अभी तो आप नॉर्मल स्पीड में देख रहे हैं ना, क्योंकि दोस्तों काफ़ी बच्चे मेरे जैसे स्पीड मैं आपसे हमेशा पूछती हूँ, आज भी पूछूंगी कि कमेंट करके बताना क्या पढ़ाने की स्पीड सही है। कुछ जैसे ज्योति किरण जी हैं और पूनम जी हैं, कुछ मेरे स्टूडेंट ऐसे हैं वो स्टार्टिंग से जुड़े हुए हैं, तो वो कहते हैं कि मैम थोड़ा स्पीड बढ़ा ले। दोस्तों स्पीड बढ़ाने में कुछ नहीं है, लेकिन ये ऑप्शन तो हमारे फ़ोन में भी होता है ना, आप फ़ोन में अपना 1.5 पे या 2 पे करके स्पीड को देख सकते हैं। लेकिन मुझे दोस्तों एक एवरेज बच्चे को लेके जो गांव में बैठ के तैयारी कर रहा है और नया नया कॉम्पिटिशन में आया है, तो दोस्तों मैं समझती हूँ कि जैसे नए नए बच्चे तैयारी में आते हैं, हमने भी चीज़ें फेस की है, तो उन बच्चों को थोड़ा समझने में टाइम लगता है, तो वो नॉर्मल स्पीड में ही देखेंगे। और अगर वो समझ जाते हैं चीज़ों को तो वो अपना आप सभी भी स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं। तो दोस्तों स्पीड बढ़ाने की ऐसी होनी चाहिए कि एक एवरेज बच्चे को भी हमें कंपटीशन में लाना है और वो भी चीज़ों को समझ पाए। और आपके फ़ोन में तो ऑप्शन है, क्योंकि आप सभी तो मेरे जैसे होता है ना, नए नए टीचर आते हैं तो उनकी टीचिंग स्टाइल को, उनके पढ़ाने के तरीके को, उनकी भाषा को समझने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन जब हम समझ जाते हैं तो तब हम स्पीड में चीज़ों को कर लेते हैं। तो जो मेरे स्टूडेंट मेरी लैंग्वेज को पकड़ गए हैं, उन्हें चीज़ें जल्दी जल्दी समझ में आ जाती है। तो दोस्तों आप अपनी फ़ोन की स्पीड बढ़ा लें और स्पीड में चीज़ों को देख लें, अपने नोट्स तैयार कर लें। लेकिन जो बच्चे नए जुड़ते हैं ना, उन्हें थोड़ी दिक्कत होती है, तो काफ़ी बच्चे कह रहे थे नहीं मैम स्पीड सही है। तो दोस्तों स्पीड हम ऐसे ही रखेंगे और आपके फ़ोन में ऑप्शन है, आप स्पीड में देख सकते हैं चीज़ों को। डिस्क्रिप्शन में मैं दोस्तों अपना टेलीग्राम लिंक डाल दूंगी, तो उससे आप सभी को ज्वाइन होना है। जो पिछली पीडीएफ है उनसे रिवीजन करना है और जो नई पीडीएफ जो क्लासेस की नहीं डाल पाई हूँ तो वो भी मैं दोस्तों प्रयास कर रही हूँ जल्द से जल्द डाल दूंगी चैनल पे, तो उन पीडीएफ से भी आपको सभी को रिवीजन करना है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं आपको जीएस सेकंड की क्लास में। अच्छे से पढ़ाई करते रहे, हंड्रेड परसेंट फोकस अपनी पढ़ाई पर रखें, खुश रहे और अपनी फैमिली को खुश रखें। धन्यवाद।